नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, आप सभी को पता होगा कल हाईकोर्ट के अंदर पाँच अंकों को लेकर सुनवाई हुई थी, तो उससे संबंधित ag साहब का बयान आ गया है और न्यूज़पेपर में भी एक नई न्यूज़ आई है। क्या अंक हटेंगे या सबको मिलेंगे, पुलिस भर्ती पर इसका असर होगा या नहीं होगा? यदि आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक और ध्यान से ज़रूर देखें। इससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। तो देख लेते हैं क्या नई अपडेट है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं क्या है, हरियाणा की सरकारी नौकरियों में सामाजिक आर्थिक मानदंड के पाँच अंकों का मामला, हाईकोर्ट ने फैसला सुरक्षित किया। फिलहाल तो जो फैसला फाइनल है वो हाईकोर्ट के जज साहब है उन्होंने सुरक्षित रख लिया है, अभी वो फैसला है सुनाया नहीं है। सरकार की दलील क्या है, अंक देने का फैसला सही, हाईकोर्ट ने पहले भी इसे सही ठहराया हुआ है, लेकिन विपक्ष की दलील यह है कि अंक देने से समानता के संविधान के अनुच्छेद का उल्लंघन है। ग्रुप सी और डी और टीजीटी पदों की भर्तियाँ एक इस पर इस फैसले पर निर्भर रहेगी। यहाँ पे बताया गया कि हरियाणा की ग्रुप सी और डी टीजीटी पदों की सरकारी भर्तियों में सामाजिक आर्थिक मानदंड के पाँच अंक देने के मामले में पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट में वीरवार को बहस पूरी हो चुकी है। खंडपीठ ने इस पर फैसला सुरक्षित रख लिया है। सरकार की तरफ से एडवोकेट जनरल बलदेव राज महाजन ने दलील देकर बताया कि ये अंक जरूरी है। उन्होंने दलील दी कि इस इसी हाई कोर्ट ने अंक देने के सरकार की इस फैसले को सही ठहराया हुआ है ठहराया हुआ है। पाँच अंकों को चुनौती देने वाले याचिकाकर्ताओं के वकीलों ने दलीलें दी कि ये अंक देने से समानता के अधिकारों का संविधान के अनुच्छेद का उल्लंघन है, इसलिए ये अंक न दिए जाए। एडवोकेट जनरल बलदेव राज महाजन ने दैनिक सवेरा के पूछने पर बताया कि वीरवार को जो बहस हुई है उसमें सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक पाँच अंक में से जुड़ी भर्तियाँ ग्रुप सी, ग्रुप डी और टीजीटी पदों पर भर्ती है वो इससे संबंधित है। उन्होंने बताया कि ग्रुप सी और ग्रुप डी के जो पद निकले हुए हैं और टीजीटी के पद निकले हुए हैं उन्हें चुनौती दी हुई है। फिर दैनिक सवेरा ने पूछा कि पुलिस भर्ती में इसका असर होगा या नहीं, तो एडवोकेट बलदेव राज महाजन ने बताया कि अभी तक पुलिस भर्ती विज्ञापन को अदालत में चुनौती नहीं दी गई है, तो इस पर इसका कोई असर नहीं है, केवल उन्हीं के ऊपर इसका प्रभाव पड़ेगा जिसकी जिसके ऊपर इसकी जो है चुनौती दी गई है। तो फिलहाल उन्होंने यही बताया कि इसका असर है उसी पे ही होगा जिस पे चुनौती दी गई है। ये इन्होंने क्लियर नहीं किया है कि पाँच अंक है वो मिलेंगे या हटेंगे, क्योंकि ये चीज़ इनको भी नहीं पता है। फैसला सुरक्षित है हाई कोर्ट के पास। हाई कोर्ट जो भी फैसला जो है साइट पे डालेगा उसी टाइम पता चलेगा कि ये पाँच नंबर मिलेंगे या हटेंगे। फिलहाल ये चीज़ किसी को नहीं पता है, सब अपने अपनी दलीलें दी है और अपने अपने अनुमान है वो दे रहे हैं। बाकी आप अपनी राय है वो कमेंट करके दे सकते हैं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर।